नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम गद्य विभाग में पाठ बारह कंकणस्य तो लोभेन पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका अर्थ होता है कंगन के लोभ के कारण। प्रस्तुत पाठ जो है नारायण भट्ट द्वारा रचित हितोपदेश नामक ग्रंथ में से लिया गया है। संस्कृत भाषा में रचित एवं संस्कृत साहित्य की अभिन्न अंग रूप प्राणी कथाएँ समग्र विश्व में व्याप्त हैं। उसमें विष्णु शर्मा नामक नीति शास्त्रज्ञ विद्वान की रचना के रूप में पंचतंत्र एवं नारायण भट्ट नामक विद्वान की रचना माने जाने वाला हितोपदेश नामक दो ग्रंथ, दो ग्रंथों में संग्रहित प्राणी कथाएँ सविशेष हैं। इन कथाओं में भरपूर मनोरंजन है। उसके साथ ही वाचक में विलक्षणता प्रकट हो एवं चातुर्य भी उत्पन्न हो, इस प्रकार की सुंदर कथा वस्तु की कल्पना की गई है। कथा पठन के बाद मनुष्य में प्रकटित विलक्षणता एवं चातुर्य मात्र राजनैतिक या नीति शास्त्र के से संबंधित व्यवसाय में ही उपकारक नहीं होता, बल्कि वाचक स्वयं के जीवन में भी गुणात्मक परिवर्तन हो, इस प्रकार का उद्देश्य इन कथाओं में रखा गया है। अर्थात पंचतंत्र और हितोपदेश जो कथाएँ हैं वो राजनीतिक और नीति शास्त्र के साथ साथ मनुष्य के जीवन में गुणों का विकास हो, इस उद्देश्य से विष्णु शर्मा और नारायण भट्ट नामक विद्वानों ने लिखी है। प्रस्तुत पाठ जो है हितोपदेश में से लिया गया है। हितोपदेश नीति शास्त्र के इस अमर ग्रंथ के प्रारंभ में आने वाली प्रथम कथा जो लुब्ध पथिक कथा शीर्षक से सुप्रसिद्ध है, जिसमें एक पथिक कंगन के लोभ के कारण किस प्रकार मृत्यु को प्राप्त होता है, उसका इस पाठ में वर्णन किया गया है। इस पाठ की जो प्रस्तावना है उसका दूसरा और तीसरा जो पैराग्राफ है उसे आप दो दो बार घर पर स्वयं पढ़ेंगे, क्योंकि इस प्रस्तावना के आधार पर ही इस पाठ का अनुवाद और इस पाठ के जो प्रश्न हैं उसे आप सरलता से लिख सकते हैं। और अभी जो है इस पाठ के अनुवाद की हम शुरुआत करते हैं। अथ प्रसाद पृष्ठे सुख उपविष्टानां राजपुत्राणां पुरस्तात् प्रस्ताव क्रमेण पंडित अब्रुत भो राजपुत्र शृणुत। अनुवाद करेंगे तो अथ शब्द का अर्थ होता है कि अब प्रसाद पृष्ठे, प्रसाद पृष्ठे शब्द का अर्थ कि महल के छत के ऊपर, महल के छत के ऊपर, ऐसे प्रसाद पृष्ठ शब्द का अर्थ कि महल के पीछे, महल के पीछे सुखविष्ट, सुखपूर्वक बैठे हुए, सुखपूर्वक बैठे हुए या विराजमान, राजपुत्राणाम शब्द का अर्थ कि राजकुमारों को उद्देशित करते हुए या संबोधित करते हुए, राजपुत्रों को संबोधित करते हुए प्रस्ताव क्रमेण प्रस्ताव क्रमेण अनुसार शब्द का अर्थ की प्रारंभ करते हुए पंडित अवृत शब्द का अर्थ की पंडित ने कहा। अब महल के पीछे सुखविष्ट, सुख उपविष्ट नाम सुखपूर्वक बैठे हुए राजपुत्राणाम पुरस्तात शब्द का अर्थ की राजकुमारों के सामने प्रस्ताव क्रमेण शब्द का अर्थ है कि कथा का प्रारंभ करते हुए पंडित अब्रवीत पंडित ने कहा, भो राजपुत्रा, हे राजपुत्र, सुनतः सुनो। काव्य शास्त्र विनोदेन कालः गच्छति धीमताम व्यसनेन तु मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा। इसका अर्थ है धीमताम शब्द का अर्थ कि बुद्धिमान। तो अनुवाद की शुरुआत में करेंगे कि धीमताम काल शब्द का अर्थ इस समय कि बुद्धिमान का समय, बुद्धिमान का समय काव्य शास्त्र काव्य शास्त्र के अध्ययन में काव्य शास्त्र विनोदन तो काव्य शास्त्र और मनोरंजन में बीतता है। धीमताम काल शब्द का अर्थ है कि बुद्धिमान का समय काव्य में, शास्त्र में, विनोदेन और मनोरंजन में गच्छति शब्द का अर्थ बीतता है। व्यसनेन तु मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा, तु शब्द का अर्थ की लेकिन लेकिन मूर्ख, मूर्खाणाम शब्द है कि मूर्खों का समय, लेकिन मूर्खों का समय व्यसनेन शब्द का अर्थ की व्यसन करने में, नशा करने में, निद्रया सोने में वा कलहेन और झगड़ा करने में बीत जाता है। ततः भवता विनोदया काकः कमौर्दिना नाम विचित्रा कथा कथिष्यामि। ततः भवता विनोदया, ततः शब्द का अर्थ इसलिए, भवता विनोदया शब्द का अर्थ कि तुम्हारे मनोरंजन के लिए, इसलिए तुम्हारे मनोरंजन के लिए काकः कुमर्दिनाम शब्द का अर्थ है कि कौए और कछुए की, कौए और कछुए की विचित्र कथा कश्यामी, एक मैं अद्भुत कथा सुनाता हूँ अथवा कहता हूँ। इसलिए भवता विनोदया तुम्हारे मनोरंजन के लिए कौए और कछुए की एक अद्भुत कथा कथिष्यामि में कहता हूँ। राजपुत्रे युक्तम, राजपुत्रों ने कहा, आर्य श्रीमान कथयतु कहो।
पंडित वाच्य, पंडित ने कहा, सुणतु युवम शब्द का अर्थ के तुम लोग सुनो। संप्रति मित्र लाभे प्रस्तुत, संप्रति शब्द का अर्थ है कि अभी मित्र लाभ प्रस्तुत, मित्र लाभ में से यह कथा प्राप्त है, मित्र लाभ में से यह कथा ली गई है। मित्र लाभ नामक भाग में से या प्रकरण में से प्रस्तुत यह कथा प्रस्तुत की गई है। तत्र इयं प्रथम कथा, यह उसकी पहली कथा है, उसमें की यह पहली कथा है, अथवा तत्र इयं प्रथम कथा, उसमें की यह पहली कहानी है। कंकड़स्य तु लोभेन, कंकड़स्य तु लोभेन मग्नः पंकडे सुदुस्तरे वृद्ध व्याघ्रणे सप्राप्तम पथिकः समृतयो यथा। अनुवाद की शुरुआत जब करेंगे तो यथा शब्द का अर्थ की जिस प्रकार कंकड़स्य तु लोभेन, कंगन के लोभ से, कंगन के लोभ के कारण, सुदुस्तरे, सुदुस्तरे शब्द का अर्थ है कि पार न किया जा सके अथवा निकला न जा सके, तो सुदुस्तरे शब्द का अर्थ की कठिनाई से जहां से निकला न जा सके। पंकड़े शब्द का अर्थ की गहरे कीचड़ में, मग्न शब्द का अर्थ की डूबा, डूबा। वृद्ध व्याघ्रेण सप्राप्त शब्द का अर्थ के वृद्ध, वृद्ध व्याघ्रेण शब्द का अर्थ की बाघ के, सप्राप्त शब्द का अर्थ की प्राप्त हुआ, वृद्ध बाघ के द्वारा पकड़ा गया। पथिक, पथिक जो है स मृत्यु शब्द का अर्थ की मृत्यु को प्राप्त हुआ। पूरा अनुवाद फिर से सुन लो। यथा शब्द का अर्थ है कि जिस प्रकार कंकड़स्य तु लोभेन, कंगन के लोभ के कारण, सुदुस्तरे कठिनाई से पार किए जाने वाला अथवा बाहर आ सके ऐसा नहीं, या कठिनाई से जिसमें से नहीं निकला जा सके, कठिनाई से जिसमें से नहीं निकला नहीं निकला जा सके। पंकड़े शब्द का अर्थ की कीचड़ में, मग्न शब्द का अर्थ की डूबा हुआ, कीचड़ में डूबा हुआ। वृद्ध व्याघ्रेण, वृद्ध बाघ के द्वारा सप्राप्त पकड़ा गया, प्राप्य वृद्ध बाघ के द्वारा पकड़ा गया, पथिक समृत्यो यथा मृत्यु को प्राप्त हुआ। तो इतना अनुवाद जो है आप एक बार पढ़ लेंगे और बाकी का अनुवाद फिर आपको पढ़ाया जाएगा। धन्यवाद।